हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है चावल के भूसे की प्रबंधन की विधियाँ, METHODS OF RiceStrawManagement, जिसके अंतर्गत हम आज इनका परिचय, जलाना, खाद के रूप में उपयोग करना एवं चावल भूसे का बंडल के रूप में उपयोग करना इत्यादि के बारे में अध्ययन करेंगे, सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सर्वप्रथम हम देखेंगे परिचय, जिसके अंतर्गत हम लोग चावल के भूसे के सामान्य प्रबंधन तरीकों के बारे में अध्ययन करेंगे जो कि किसानों के द्वारा अपनाए जाते हैं। सर्वप्रथम है पालतू पशुओं के बिछौने के रूप में उपयोग। कई किसान चावल के भूसे का इस्तेमाल पालतू पशुओं के बिछौनों के रूप में करते हैं। अगला है पशुओं के चारे के रूप में उपयोग। कई किसान अपने पशुओं को खिलाने के लिए चारे के रूप में चावल के भूसे का इस्तेमाल करते हैं। अगला है नदियों में बहा देना एवं जला देना। आवश्यकता से अधिक भूसे की मात्रा होने पर कई किसान क्या करते हैं, उन्हें आसपास उपस्थित नदियों में या नालों में बहा देते हैं। वहीं जहाँ पे नदी या नाले उपस्थित नहीं है वहाँ के किसान क्या करते हैं, उन्हें खेतों में एकत्रित करके अथवा बिखेर कर खेतों में ही जला देते हैं। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे भूसे को जलाने एवं बहा देने के क्या-क्या प्रभाव होते हैं, उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो सर्वप्रथम हम देखेंगे ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन। जब भूसे को खेत में जलाया जाता है तो उसके जलने से वातावरण में ग्रीन हाउस गैसें उत्सर्जित होती है। ग्रीन हाउस गैसें जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड एवं नाइट्रस ऑक्साइड, इनके उत्सर्जन से हमारी पृथ्वी के वातावरण का तापमान में वृद्धि होती है अथवा तापमान बढ़ जाता है। साथ ही साथ यह हमारे वायुमंडल को भी प्रदूषित करती है। आगे है वायु प्रदूषण। ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन के कारण हमारे वायुमंडल की वायु प्रदूषित हो जाती है। अगला है जल प्रदूषण। तो नदियों में पैरा को अथवा भूसे को बहा देने से भूसे में उपस्थित रासायनिक तत्व नदी अथवा नालों के पानी में घुलकर पानी को प्रदूषित कर देते हैं। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे चावल भूसा प्रबंधन, RiceStrawManagement की विधियाँ। कौन कौन सी विधियाँ है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो मुख्यतः तीन तरीकों से या तीन विधियों से चावल के भूसे का प्रबंधन किया जाता है। पहला है जलाना, दूसरा खाद बनाना और तीसरा है बंडल बनाना। इनके बारे में हम लोग क्रमवार बारी बारी से देखेंगे। तो सर्वप्रथम देखते हैं बर्निंग अथवा जलाना। जलाने का तात्पर्य है, जैसे कि मैं पहले चर्चा कर चुका हूँ कि धान के भूसे को किसान या तो खेत में फैलाकर अथवा एक जगह एकत्रित करके क्या करते हैं, आग लगा देते हैं। यही प्रक्रिया जलाना कहलाता है। अब इसके कुछ फ़ायदे और नुकसान होते हैं। तो सर्वप्रथम हम फ़ायदों की चर्चा कर लेते हैं। तो फ़ायदों की बात करें तो पहला है खेत जल्दी खाली हो जाता है। चूँकि कटाई के पश्चात भूसे की काफ़ी बड़ी मात्रा खेतों में पड़ी रहती है, जिस कारण से उनका प्रबंधन सही तरीके से करना संभव नहीं हो पाता है। इसलिए जब किसान उनको जला देते हैं तो वह जगह जो है, जो भूसे से गिरा हुआ है, वह जल्दी खाली हो जाता है। अगला है खरपतवार नियंत्रण में सहायक होता है। भूसे में खरपतवार अथवा खरपतवार के बीज उपस्थित रहते हैं, तो जब उसको जलाया जाता है तो धान के भूसे के साथ में खरपतवार एवं खरपतवार के बीज भी जलकर नष्ट हो जाते हैं। अगला है कीट नियंत्रण में सहायक होता है। कई कीट अपने अंडे धान के भूसे में ही देते हैं अथवा कीट स्वयं धान के भूसे में उपस्थित रहते हैं। तो जब इनको जलाया जाता है तो वहाँ पर उपस्थित कीट तथा कीट के अंडे दोनों स्वयं ही नष्ट हो जाते हैं। अगला है रोग नियंत्रण में सहायक। कई रोगाणु जो होते हैं धान के भूसे में उपस्थित रहते हैं। जब धान को या धान के भूसे को जलाया जाता है तो वहाँ पे उपस्थित जो रोगाणु हैं, जो रोग कारक है, वे भी नष्ट हो जाते हैं। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे जलाने के क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। तो सर्वप्रथम है पोषक तत्वों की हानि होती है। धान के भूसे को जलाने से पोषक तत्वों की हानि देखने को मिलती है। अगला है कार्बनिक पदार्थ की मात्रा में कमी हो जाती है। जहाँ पर जिस खेत में धान की भूसे को जलाया जाता है वहाँ पे कार्बनिक पदार्थ की मात्रा में भी कमी देखने को मिली है। अगला है लाभदायक सूक्ष्मजीवों की संख्या में कमी हो जाती है। तो जलाने से मृदा में जो लाभदायक सूक्ष्मजीव होते हैं उनकी संख्या में भी कमी देखने को मिलती है, वे नष्ट हो जाते हैं। अगला है ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन। जैसे कि मैं पहले चर्चा कर चुका हूँ कि धान के भूसे को जलाने से कुछ ग्रीन हाउस गैसें जो है वो निकलती हैं, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड। इन गैसों का उत्सर्जन होता है जो हमारे वातावरण को गर्म करता है तथा वायु प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होता है। अगला है विश्व के कई देशों में चावल के भूसे को जलाना प्रतिबंधित है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि चावल के भूसे को जलाने से ग्रीन हाउस गैसें उत्सर्जित होती है जो कहीं ना कहीं ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है, जिस कारण से विश्व के कई देशों में चावल के भूसे को जलाना प्रतिबंधित है। भारत में अभी भी इसके लिए प्रयास जारी है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे खाद बनाना, मैन्योरिंग। किस तरीके से चावल के भूसे का इस्तेमाल करके खाद बनाया जा सकता है उसको देखेंगे। भूसे को मृदा में दबाया जा सकता है, परंतु इसके अवैज्ञानिक अभ्यास से यह फसल उत्पादन को प्रभावित करता है, अर्थात फसल उत्पादन कम हो जाती है। यदि सही तरीके से उसको नहीं दबाया गया तो फिर वो हमारे फसल उत्पादन को प्रभावित करेगा। अगला है इसके अपघटन दर में कमी एवं नाइट्रोजन गतिहीनता के कारण ज़्यादातर कृषक इसे भूमि में नहीं दबाते हैं। क्योंकि चावल में सेल्यूलोज एवं हेमीसेल्यूलोज की जो मात्रा होती है वह काफ़ी अधिक होती है, जिसके कारण इसके अपघटन दर में कमी देखने को मिलती है। साथ ही साथ नाइट्रोजन गतिहीनता को भी देखने को भी मिलती है। नाइट्रोजन गतिहीनता मतलब इमोबिलाइजेशन, जो नाइट्रोजन होता है वह पौधों के लिए अनुपलब्ध अवस्था में चला जाता है, वह इमोबिलाइजेशन कहलाता है, जिस कारण से किसानों के द्वारा इसको भूमि में नहीं दबाया जाता है। अगला है कुछ सूक्ष्मजीव जैसे ट्राइकोडर्मा एवं सतह क्षेत्र में वृद्धि करके अपघटन दर को बढ़ाया जा सकता है। जो अपघटन की दर है वह ट्राइकोडर्मा के इस्तेमाल से तथा भूसे के सतह क्षेत्र में वृद्धि करके उसको बढ़ाया जा सकता है। आधुनिक मशीनों की सहायता से भूसे को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटकर उनके ऊपर सूक्ष्मजीवी माध्यम अथवा इनाकुलम की सहायता से भी अपघटन दर को बढ़ाया जा सकता है, जिससे कि खाद जल्द से जल्द निर्माण हो, निर्माण हो सके। मशरूम उत्पादन एवं पशु बिछौने के माध्यम के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है, जिसके बाद में उन अपशिष्ट पदार्थों का या भूसे का इस्तेमाल खाद बनाने के लिए भी किया जाता है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे बंडल बनाना अथवा गांठ बनाना।
इसके अंतर्गत खेत से भूसे को उपयोग वाले स्थान पर ले जाना एक चुनौतीपूर्ण कार्य है। जैसे कि मैंने कहा कि कटाई के पश्चात अथवा मिसाई के पश्चात चावल का जो भूसा होता है उसकी मात्रा बहुत अधिक होती है, जिसके कारण से उसको उपयोग वाले स्थान तक ले जाने में थोड़ी सी समस्या होती है। इसलिए इस कार्य को आसान बनाने हेतु भूसे को संकुचित कर अथवा दबाकर बंडल अथवा गांठ बनाया जा सकता है। बंडल अथवा गांठ बनाकर हम पैरा को अथवा भूसे को उपयोग वाले स्थान पर आसानी से ले जा सकते हैं। बंडल बनाने के लिए आजकल बेलर मशीन का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि धान के भूसे को बंडल में अथवा गांठ में बदल देता है। जैसे कि हम जानते हैं कि धान की कटाई की प्रक्रिया में कंबाइन जो हार्वेस्टर होता है वह वर्तमान समय में बहुत ज़्यादा प्रचलन में है। तो कुछ कंबाइन हार्वेस्टर ऐसे आते हैं जो कटाई प्रक्रिया एवं मिसाई प्रक्रिया के साथ साथ बेलिंग प्रक्रिया अथवा बंडल बनाने की प्रक्रिया भी करती है। अर्थात उसमें ऐसे तकनीक इस्तेमाल किए जाते हैं कि धान का भूसा जो है सीधे बंडल के रूप में अथवा गांठ के रूप में मशीन से बाहर आती है। आज के वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।